इस वीडियो को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इन सर की रिक्वेस्ट पे, जिनका नाम आपको डिस्प्ले पे शो हो रहा है। इन्होंने रिक्वेस्ट करी कि सुधीर भाई एस्ट्रोलॉजी स्कैम के ऊपर वीडियो ज़रूर बनाना, तो उसी स्कैम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। खैर, अगर आपको किसी को अपने वश में करना है तो उसके दो बेहतरीन तरीके होते हैं और उन दोनों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। दूसरा शायद आपका दिल खुश कर दे, लेकिन पहला आपका जेब और आपका दिल और दिमाग तीनों को सदमे में पहुंचा सकता है। मैं सीरियस बात कर रहा हूँ। देखो भाई, किसी से प्यार करना, बेइंतहा मोहब्बत करना, मुझे लगता है शायद ये गलत नहीं है। मैं कोई फिलोसोफर तो नहीं हूँ, बट सिंपल सी बात है जो मेरी समझ में आती है। लेकिन आजकल चल क्या रहा है, इंटरनेट की इस दुनिया में एक नया स्कैम चल रहा है। देखो होता क्या है कि आपने किसी लड़की को देखा, किसी लड़के ने अपने प्रोफेसर को देखा, टीचर को देखा। ये जो मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ ना, वो रियल स्टोरीज पे बेस्ड है, कुछ भी यहाँ पे कल्पना मात्र नहीं है, ठीक है। देखा और उससे उसको प्यार हो गया। पॉइंट ये है कि उससे कन्फेस्ट करना जाके बहुत मुश्किल है, तो आप लोग इंटरनेट पे सर्च करने चले जाते हो, या फिर आपका बॉयफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड आपको छोड़ के चली गई है, या आपको किसी को अपने वश में करना है, वशीकरण करना है। ये मतलब बकैती वाली टर्म आपको इंटरनेट की इस दुनिया में मिलेंगी। अब होता क्या है, आप जाते हो गूगल पे, गूगल पे सर्च करते हो तो आपको कुछ ऐसे एडवर्टाइजमेंट दिखते हैं, अपना khoya pyar wapas paye, किसी को भी अपने वश में करें, अपनी ज़िंदगी के सारे गम मिटाएं। ये वो लोग होते हैं जिनकी ज़िंदगी के खुद के गम तो दूर नहीं होते, लेकिन वो आपके ज़िंदगी के गम दूर करने आए। ये एमएलएम के उस मार्केटिंग स्ट्रेटजी की तरह होता है जो बंदा एटलस की साइकिल पे आपके बी आके आपको बीएमडब्ल्यू और मर्सिडीज के सपने दिखा देता है, लेकिन ये स्कैम यहीं नहीं रुकता। अब यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि ये जो लड़का है या लड़की है, इसको सामने वाले से इस कदर प्यार है, इस कदर मोहब्बत है कि ये बंदा वो जो डिटेल्स मांगता है उसको देता चला जाता है। मैं एग्जांपल लेता हूँ एक मेल का, किसी भी लड़के का, कि मान लो उस लड़के ने क्या करा, उसने बोला यार मुझे लड़की का नंबर दे, फोटो दे, सारी डिटेल, एड्रेस वगैरह सब दे दिया। अब वो कहता है मैं एक पूजा करूंगा, अगर वो पंडित जी बन के कर रहा है, अगर वो मौलवी बन के कर रहा है तो वो अपने तरीके बताएगा, अगर वो कोई क्रिश्चियन है तो वो उसके अकॉर्डिंगली आपको बताएगा कि मैं प्रेयर करूंगा, ये सब। मतलब देखो कोई ना इसको दिल पे मत लेना, रिलीजन के अकॉर्डिंग ये एक स्कैम चल रहा है जिसमें सभी धर्मों का नाम यूज होता है। अब उसमें होता क्या यार, इस ऐसी चीज़ों पर बात करने में डर लगता है, लिटरली मैं बता रहा हूँ। तो होता क्या है अब कि अब जैसे मान लो पंडित जी हैं, उन्होंने बोला आपसे कि पाँच हज़ार रुपये लगेंगे, ऐसी मौलवी जी ने बोला पाँच हज़ार लगेंगे, किसी ने बोला आपसे आठ हज़ार लगेंगे, दस हज़ार लगेंगे, इन लोगों ने आपसे पैसे ले लिए। फिर बोला देखो अब उस लड़की की तरफ आप देखो दस मिनट पंद्रह मिनट तक वो आपको पलट के जरूर देखेगी। भाई तुम खुद सोचो कि तुम किसी लड़की को पाँच से दस मिनट तक घू घूर रहे हो ना, पहले तो समझ लो तुम्हारे अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जा सकता है इस चीज़ के लिए इंडिया में। और नंबर दो भाई, जब तुम किसी को घूरोगे ना तो वो एक ना एक बार तुम्हें देखेगा, और जैसे ही तुम उस लड़की ने तुम्हें देखा, तुम पंडित जी के पास चले गए या जो भी मौलवी था, ठीक है, उसके पास चले गए, और चले नहीं गए, उसको फ़ोन करा, हाँ उसने मुझे पलट के देखा, वो फिर कहेगा दूसरी पूजा करनी पड़ेगी, तीसरी, और ऐसे करके आपसे तीस चालीस हज़ार रुपये निकलवा लेते हैं। इवन एक लड़की जो जर्मनी के अंदर लॉयर है, लिटरली लॉयर है भाई, भगवान कसम, उससे मेरी बात हुई, उसने बताया वो लॉयर है, और उसने डिटेल, क्योंकि मैं आईडी लेता हूँ जब किसी से बात करता हूँ, उसने मेरे को जब अपना पासपोर्ट भेजा ना, मुझे यकीन नहीं हुआ जर्मनी के अंदर रहती है। और उसका जो khoya pyar था वो अजमेर में रहता था, उसको एक मौलवी मिला और उसने पहले उससे एक लाख लिया, और फिर एक लाख रुपया इसलिए लिया कि वो उसके घर में बता देगा ये बात कि उसको एक लाख रुपए पहले किस लिए दिया गया था, तो उसके साथ दो लाख का फ्रॉड हुआ, मेरी तब उससे बात हुई। तो ये स्कैम इस तरीके से चलते हैं। ये नंबर वन था कि आप समझ गए कि किस तरीके से khoya pyar वापस पाया जा सकता है, किसी को अपने बस में करा जा सकता है। अब नंबर टू, ये बहुत सीरियस तरीका है। देखो ये काम करता है आपके पर्सनल स्किल्स के ऊपर और ये कोई स्कैम नहीं है, जेन्युइन तरीका है। पहले मैं आपको बता देता हूँ कैसे। पहले आपके कम्युनिकेशन स्किल्स, ये हमेशा मैटर करते हैं। आप कैसे किसी से बात करते हो, आपके मन में क्या थॉट प्रोसेस चल रहे हैं जब आप किसी से बात कर रहे हो। आप मतलब से बात कर रहे हो और आपको लगता है सामने वाला नहीं समझेगा तो आप समझ जाओगे आप चूतिया हो। समझ लो आप हर केस में सामने वाले को मतलब की बातों से नहीं जीत सकते अनटिल अनलेस वो एक बिजनेस डील ना हो। उसके बाद नंबर दो, आपका पर्सनैलिटी, आपका बिहेवियर कैसा है। जैसे मेरे लिए, मैं आपको अपनी स्टोरी बताऊं, मेरे लिए दोस्त बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत सारे, मतलब मैं जहाँ जाता हूँ, मैं बस में, ट्रेन में, जहाँ ट्रैवल करता हूँ, बहुत अच्छे लोग मेरे दोस्त बन जाते हैं। और अच्छी बात है कम्युनिकेशन स्किल्स, आपकी पर्सनैलिटी, आपसे कैसी एनर्जी आप लोगों के बीच में स्प्रेड करते हो, पॉजिटिव या नेगेटिव आप कितने हो, ठीक है। ओवरऑल आपका ड्रेसिंग सेंस, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। मेरा ड्रेसिंग सेंस तो खैर घंटा है एकदम, मुझे नहीं पता, सीनियर सिटीजन वाला है, बट हाँ मैं ये जानता हूँ कि इस इस चीज़ को लोग पता है क्यों नहीं फॉलो करते, क्योंकि इसमें लगती है सर मेहनत। आपको देखना पड़ेगा सामने वालों को क्या अच्छा लग रहा है, क्या बुरा लग रहा है। वो मूवीज़ में दिखाते हैं कि ये बंदा मुझे इसलिए पसंद है, ये दिल खोल के बात करता है, बट ऐसे इंसानों को कोई पसंद नहीं करता सर। लोग उसी इंसान को पसंद करते हैं जो वो बात करे जो सामने वाला सुनना चाहता है। अगर आपके अंदर ये हुनर है तो आप कर सकते हो। उदाहरण के तौर पे मैं बात करूँ स्कैमर्स की, तो स्कैमर्स को आप कितनी भी माँ बहन की गाली दे लो, कुछ भी दे लो, एक चीज़ का टैलेंट जोन में मैं मानता हूँ सर, वो लोगों से पैसा निकलवा लेते हैं, समझ रहे हो, वो भी छोटा मोटा नहीं, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, सत्तर लाख, अस्सी लाख। मैं तारीफ नहीं कर रहा, मैं एक, एक स्किल बता रहा हूँ, ये मेरी नज़र में स्किल है, आप चाहें इस चीज़ के लिए कुछ भी कह लो। सर मैं लोगों से बीस रुपये नहीं निकलवा सकता लिटरली। अगर मैं बोलूँ कि मैं यहाँ पे कंप्लेंट फाइल कर रहा हूँ साइबर क्राइम में और मैं एज अ साइबर कैफे की तरह कंसीडर करूँ, उसके हंड्रेड रुपीज़ चार्ज कर रहा हूँ, तो मेरे लिए नामुमकिन है। लोग हंड्रेड, वन फिफ्टी या जो भी अमाउंट मैं बोल रहा हूँ वो देने को राजी नहीं होते सर, मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ। और वो बंदे पचास पचास लाख रुपए निकलवाते हैं। इवन आप कहीं एजुकेशन सेंटर में जाओ, कहीं भी जाओ, तो आपसे पैसा कोई नहीं निकलवा पाता, लेकिन स्कैमर निकाल लेते हैं। तो ये सारे स्किल्स हैं जो आपको ऑप्ट करने ऑप्ट करने पड़ेंगे। लेकिन मेरा मतलब कतई ये नहीं है कि आप स्कैम करने के लिए ये चीज़ें सीखो। मेरा मतलब है अगर आप एक इन्फ्लुएंसर इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी बनना चाहते हो तो आपको खुद पे काम करना पड़ेगा। सुबह उठो, जिम जाओ, पर्सनैलिटी इंप्रूव करो, बुक्स रीडिंग करो instant of listening audio books, समझ रहे हो। ऑडियो बुक्स पर सुनने से कुछ नहीं होगा मुझे लगता है। ठीक है अगर आप पे टाइम की कमी है आप जाओ, क्योंकि इसका मतलब आप और जगह टाइम यूटिलाइज कर रहे हो। बट अगर आप पे टाइम है तो बुक्स रीडिंग करो, क्योंकि उससे आपकी क्रिएटिविटी डेवलप होनी शुरू होती है। आप सोचते हो जो पढ़ते हो कि अच्छा, जैसे मैं एक स्टोरी बताऊं कि हनुमान जी जड़ी बूटी लेने गए लक्ष्मण जी के लिए, तो वो इस तरीके से लाया, वो हम दिमाग में इमेजिन करने लग जाते हैं वो कैसे लाए होंगे। या फिर मैं बोलूँ कि मैं एक बुक में पढ़ रहा हूँ कि उसने पंच मारा उसकी नी पे, नी नी चिन पे और वो टूट गई, ठीक है। या फिर <laughs> मैं कुछ भी बोलूँ, जैसे मैंने उसको किक कर दिया, तो वो आपके दिमाग में इमेजेस आनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन ऑडियो बुक्स में आप उतने फोकस नहीं होते जितने आप बुक्स रीडिंग में होते हैं। आपको ये समझना पड़ेगा, न्यूज़पेपर पढ़ो, अपने स्किल्स को पर्टिकुलर फील्ड में इंप्रूव करो, आप जो भी हो, लोग आपके ऑटोमेटिकली फ़ैन होते जाएंगे। देखो सक्सेस को सब सराहते हैं, अनसक्सेसफुल को कोई पसंद नहीं करता। आपको ये लाइफ की रियलिटी समझनी पड़ेगी, चाहे आपको गर्लफ्रेंड बनानी हो, आपको बॉयफ्रेंड बनाना हो, आपको अपना प्रोफेसर पसंद हो या प्रोफेसर को आप पसंद हो, समझ रहे हो। कोई भी रिलेशन वो मूवीज़ वाले स्टाइल में नहीं चलती है। तो ये वीडियो बनाने का मतलब बस यही था कि अगर आपको किसी से प्यार है, किसी को पसंद करते हो, तो भाई स्कैमर के पास <laughs> मत जाओ। मतलब ये जो आप जो पंडित जी, मौलवी, या मुझे नहीं पता क्रिश्चियनों में वो इस वाले बंदे को क्या कहते हैं, ठीक है, इन सब के पास जा रहे हो ना, तो ये पहली बात तो ये बंदे एक्चुअल में है ही नहीं। जो बंदा आपसे पंडित बन के बात कर रहा है उसको कोई श्लोक नहीं पता होगा भगवत गीता का। जो मौलवी बन के पढ़ रहा है, मौलवी बन के आपसे बात कर रहा है, उसको मौलवियों में क्या होता है, कुरान जो भी होती है, मतलब उसके बारे में भी उसको कुछ नहीं पता होगा। ऐसी बाकी बाइबल के बारे में भी किसी को, इन स्कैमर्स को नहीं पता होगा। क्यों? क्योंकि भैया ये आईटी बैकग्राउंड के बंदे हैं, इन्होंने दो चार चेक टेक्नोलॉजी बारहवीं के बाद सीख ली है और उसको यूज़ करके स्कैम कर रहे हैं आपके साथ। कुछ टर्म्स इनको पता है जिसके नाम पे ये स्कैम कर रहे हैं। तो इन लोगों से बच के रहो, इनकी बातों में मत आओ और अपना पैसा कहीं मत लगाओ। मैं बस इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ और यही दरख्वास्त है। और इंडिया में ये स्कैम्स बढ़ते जा रहे हैं, मुझे नहीं पता क्यों। खैर सेफ रहो, अलर्ट रहो और किसी भी ऐसी वेबसाइट पे अपने लिए ऑनलाइन फ्रेंड भी ढूंढने मत जाओ। जैसे आप ओमेगल पे चले गए, ठीक है, ओमेगल अच्छी, अच्छा प्लेटफॉर्म था बात करने के लिए, लेकिन अब वहाँ पे तुम जानते ही हो क्या चल रहा है। इसके अलावा बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जहाँ पे आपको बोलते हैं कि आप अपने फ्रेंड, लाइफ पार्टनर ढूंढो, और या फिर आप, मैं, आप वन नाइट स्टैंड के लिए किसी को ढूंढ रहे हो तो वहाँ पे जाओ। मैं इन एप्लीकेशंस को डाउनलोड नहीं करता, बट मैं एक चीज़, एक चीज़ आपको बता दूँ, एट्टी परसेंट केसेस में स्कैम निकलते हैं सर। और ये मैं नहीं कह रहा, ये आंकड़े कह रहे हैं न्यूज़पेपर के, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो। खैर एट द एंड ये वीडियो कैसी लगी मुझे बताना, और अगर आपके मन में भी कोई सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट करना ताकि मैं अगली वीडियो इस टॉपिक पे बना सकूं, ठीक है। थैंक यू. और हाँ, अगर आपका कोई क्वेश्चन है आप Instagram पे लिख के भेजिए, instead of asking me hi how are you, directly आप वहाँ पे अपना क्वेश्चन लिखिए तो मैं आपको रिप्लाई करूँगा। एंड सेकंड, अगर आपने फॉलो बैक नहीं करा होगा, मतलब फॉलो नहीं करा हुआ होगा, तो भी मैं रिप्लाई नहीं करूँगा, ये भी श्योर है, क्योंकि मैं बहुत टाइम से, लंबी, लंबे टाइम से मेहनत कर रहा हूँ, दो या तीन साल से इस चीज़ पे। At the end thank you for watching this video guys, stay safe, stay happy with your love one.